नमस्कार and welcome you to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. सो रिसेंटली आपने सुना होगा कि पाकिस्तान ने अब Officially Boycott कर दिया है इंडिया का chess olympiad. यहाँ पर आप देख पाओगे पाकिस्तान ने ये कहा है कि ये लोग फोर्टी फोर्थ chess olympiad जो होगा चेन्नई तमिलनाडु में, यहाँ पर पार्टिसिपेट नहीं करने वाले। रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि जो टॉर्च रिले है जो पूरे इंडिया में घूम रही है, जी हाँ, chess olympiad बड़ा इवेंट होता है, इसकी भी जो टॉर्च है ना, अब यहाँ पे आप देखो ये आपके सामने वीडियो है, ठीक है, ये जून महीने की वीडियो है। जब chess olympiad शुरू हो रहा था तब इंडिया के महान chess प्लेयर, इंडिया के पीएम, इन दोनों ने ये जो टॉर्च है इसकी रन को इनॉग्रेट किया और फिर ये टॉर्च पूरे इंडिया में गई है, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ हर जगह। अब जब ये टॉर्च जम्मू कश्मीर से गुजर रही थी ना, वहां पर पाकिस्तान ने कहा कि ये गलत कर दिया आपने, ये इंटरनेशनल बड़ा इवेंट है, दुनिया भर के देश यहाँ पर पार्टिसिपेट करते हैं, इसका टॉर्च रिले आपको जम्मू कश्मीर से गुजारना नहीं चाहिए था। और ये कहकर इन्होंने कह दिया है कि हम अब इस इवेंट को कर देंगे बॉयकॉट। Now इस वीडियो में हम बात करेंगे कि पाकिस्तान के बॉयकॉट से क्या कुछ इंपैक्ट पड़ता है, क्या जेन्युइनली पाकिस्तान के कोई प्लेयर you know है जो यहाँ पर पार्टिसिपेट करते हैं तो कुछ फर्क पड़ता। डिस्कस करेंगे इस टॉपिक को इन डेप्थ, बहुत कुछ यहाँ पर जानने को है। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि हाल ही में गूगल ने कितनी ऐप्स अपने प्ले स्टोर से डिलीट करी है जोकर मालवेयर की वजह से। मालवेयर होता है खतरनाक सॉफ्टवेयर जो आपके डिवाइस को नुकसान पहुंचाएगा। तो जोकर मालवेयर आजकल बड़ा फैल रहा है और गूगल ने इमीडिएटली अपने ऐप स्टोर को साफ करना स्टार्ट कर दिया है। तो बताओ रिसेंटली इस मालवेयर की वजह से कितनी ऐप्स डायरेक्टली डिलीट करी है गूगल ने? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, कमेंट सेक्शन में करिए आंसर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। अब पहली बात तो यहाँ पर आप कहोगे olympiad, क्या कोई इससे ओलंपिक से रिलेशन है? तो इसका आंसर है नहीं, chess एक ओलंपिक स्पोर्ट नहीं है। आज के समय क्या है कि दुनिया भर में जो वेरियस और स्पोर्ट्स है या फिर इवन जो एकेडमिक फील्ड के कोई सब्जेक्ट्स हैं उससे रिलेटेड जब भी कोई कंपटीशन होता है, लोग जब इकट्ठा होते हैं तो उसको olympiad कहा जाता है। इससे यह अज्यूम मत कर लेना कि ये इवेंट चार साल में एक बार होता है, ऐसा कुछ नहीं है। इससे पहले ये जो olympiad है ये चाइना में हुआ था दो हज़ार इक्कीस में। हालांकि चाइना में कोविड फैला हुआ है तो वर्चुअली ये इवेंट हुआ था, chess प्लेयर्स चाइना में गए नहीं थे। इंडिया में ये इवेंट बताया जा रहा है कि वर्चुअली नहीं होगा। बहुत से chess प्लेयर्स दुनिया भर से, चाइना, यूएस, यूरोप, ब्राजील, दुनिया भर से chess मैं आपको बता दूं one of the most popular games है दुनिया भर में, और chess की शुरुआत भी हमारे प्यारे भारत से ही हुई थी। We invented chess. हालांकि सैड बात यह है कि इस स्पोर्ट को इन्वेंट करने के बावजूद हमने कभी इसको प्रमोट नहीं किया, और आज के समय आप अगर chess पीसेस देखोगे तो वहाँ पे आपको क्रिश्चियनिटी, वेस्टर्न जो थॉट है उसका साफ इंपैक्ट आपको हर जगह दिखेगा। नाइट, बिशप, जो भी नाम होते हैं इनके पीसेस के, they are very western. खैर जो chess olympiad है ये यूजुअली दो साल में एक बार होता है। इंडिया इतिहास में पहली बार एक chess olympiad होस्ट कर रहा है और ये हमारे प्लेयर्स के लिए बहुत बड़ी बात है और इससे उम्मीद ये की जा रही है कि इंडिया शायद एक और गोल्ड कमा ले chess olympiad में, क्योंकि इतिहास में आप अगर देखो जब भी ये chess olympiad हुए हैं तो यूएसएसआर, रशिया, आई मीन आप अगर दोनों को इकट्ठा ही देखो तो रशियंस के सामने कोई खड़ा नहीं होता, इनकी कंप्लीट डोमिनेशन है chess को लेकर। बाद में फिर यूएस आता है, बाकी देश आते हैं। चाइना इंडिया में कोई इतना फर्क है नहीं, चाइना के दो गोल्ड है, हमारे वन गोल्ड है, तो अगर हम एक गोल्ड यहाँ पर कमा लेते हैं तो चाइना की बराबरी हो जाएगी। और हमारे देश में भी जो फेमस chess प्लेयर्स हैं, चाहे विश्वनाथन आनंद हो या फिर प्रगनंदा हो, इनके बारे में आपने पढ़ा होगा। रिसेंटली इन्होंने world chess champion Magnus Carlsen को हरा दिया था, एक बार नहीं दो बार। तो ये यहाँ पर कह रही है कि बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि एक त्यौहार हो रहा है हमारे देश में, इतने सारे chess प्लेयर्स आएंगे, बड़ा इवेंट है, इंटरनेशनल मीडिया की भी अटेंशन होगी इंडिया में कि इंडिया फाइनली पहली बार इतना बड़ा इवेंट होस्ट कर रहा है। अब इसी दौरान पाकिस्तान ये कहता है कि इंडिया को जो टॉर्च रिले था, जो मैंने आपको दिखाया, ये जम्मू कश्मीर से गुजारना नहीं चाहिए था, इंडिया ने पॉलिटिक्स को मिक्स कर दिया इसमें। अब ये देखिए एक अजीब सी बात है, जो इंटरनेशनल चेस फेडरेशन है उसने भी यहाँ पर कोई आपत्ति नहीं जताई, किसी कंट्री ने कुछ नहीं कहा, मगर पाकिस्तान ने अपने आप ही एक इशू क्रिएट कर दिया है। अब यहाँ पर आप कहोगे अच्छा आ, क्या पाकिस्तान में कुछ chess प्लेयर्स हैं, आई मीन क्या इनके ना आने से, इन्होंने बॉयकॉट तो कर दिया, क्या इनके ना आने से कुछ फर्क पड़ता है? तो वैसे मैं आपको ये बता दूं कि देखिए सऊदी अरेबिया के इन्फ्लुएंस की वजह से, सऊदी अरेबिया के जो ग्रैंड मुफ्ती हैं ये काफ़ी बार कह चुके हैं कि chess हराम है, chess इस्लाम में फॉरबिडन है। इसलिए आप देखोगे पाकिस्तान जो ऑलरेडी है काफ़ी आप कह सकते हैं रूढ़िवादी समाज बन चुका है, वहाँ पर स्कूल लेवल पर, कॉलेज लेवल पर chess इतना लोग खेलते नहीं है और इस वजह से पाकिस्तान को कभी भी एक chess ग्रैंड मास्टर नहीं मिला। chess ग्रैंड मास्टर क्या होता है? chess में देखिए टाइटल होते हैं, नेशनल मास्टर, इंटरनेशनल मास्टर, फिर उसके ऊपर होता है grand master. For example Viswanathan Anand एक ग्रैंड मास्टर। ग्रैंड मास्टर के लेवल पे पहुंचने के लिए आपको टोटल 2500 पॉइंट्स प्राप्त करने होते हैं from the international chess federation. ये गेम्स जीत जीत के आप प्राप्त करते हैं। इंडिया ने टोटल आप अगर देखो तो 64 ग्रैंड मास्टर्स प्रोड्यूस किए हैं आज़ादी से लेकर अब तक। इंटरनेशनल मास्टर भी हमने बहुत से प्रोड्यूस किए हैं। नंबर वन पे ऑफकोर्स आपको मिलेगा रशिया, टोटल 256 ग्रैंड मास्टर। कोई देश रशिया के आसपास नहीं आता chess के मामले में। फिर पाकिस्तान को स्क्रॉल करने के लिए नीचे हमको स्क्रॉल करना पड़ेगा, एक मिनट सर्च करता हूँ पाकिस्तान, हाँ ओके, जीरो ग्रैंड मास्टर, दो इन्होंने इंटरनेशनल मास्टर प्रोड्यूस किए हैं आज तक एट मैक्स। आप देखोगे कई कंट्रीज से, कई इवन श्रीलंका से पीछे है पाकिस्तान chess के मामले में। इंटरेस्टिंग बात मैं आपको ये बताऊं, जब से बांग्लादेश पाकिस्तान से अलग हुआ है, यहाँ पर chess में इंटरेस्ट जागा है और बांग्लादेश ने पिछले कुछ सालों में काफ़ी तरक्की करी है chess के मामले में। इनके प्लेयर्स इंडिया में आते हैं, टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट करते हैं, टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट करते हैं और इसीलिए बांग्लादेश पांच, जी हाँ पांच ग्रैंड मास्टर प्रोड्यूस कर चुका है। तो पाकिस्तान की सरकार अगर इस इवेंट को बॉयकॉट ना भी करती तब भी पता लगता ना कि पाकिस्तान ने पार्टिसिपेट किया है या नहीं किया। chess इनके यहाँ बेसिकली खेला नहीं जाता, एक थोड़ा रिलीजियस इशू है, उसके अलावा chess में दिमाग भी लगता है, तो वो भी एक काफ़ी बड़ा एक आप कह सकते हो ऑब्स्टेकल है। मगर सबसे इंटरेस्टिंग बात मुझे यहाँ पर यह लगी कि इनिशियली मतलब दो दिन पहले ही पाकिस्तान ने ये कहा था कि ये लोग टेन मेंबर का एक स्क्वाड भेजेंगे इंडिया में। ये इन टेन मेंबर से ज़्यादातर इनके ऑफिशियल्स ही हैं, एक दो प्लेयर होते हैं जो मेरे ख्याल से जो प्रिलिमिनरी राउंड्स होते हैं उसमें ही एलिमिनेट हो जाते। तो इन लोगों ने कहा था कि हम भेजेंगे, मगर अचानक से क्या होता है, दो दिन बाद इनकी सरकार कहती है कि हम नहीं भेज रहे। अब इसका रीज़न क्या हो सकता है? रीज़न है देखिए पाकिस्तान में इंटरनल पॉलिटिक्स। पाकिस्तान में एक चीज़ बड़ी आराम से बिकती है पॉलिटिक्स में, वो है इंडिया के अगेंस्ट हेट्रेड। जो नेता इंडिया के अगेंस्ट ज़्यादा बोलेगा, पाकिस्तान की पब्लिक उसको उतना बड़ा लीडर बना देगी। फॉर एग्जाम्पल इमरान खान ने ना नवाज शरीफ और इनके भाई को मेन ताना ये मारा कि ये दोनों मोदी के यार हैं, मतलब कि इंडिया के यार हैं, इंडिया के पीएम के यार हैं, इसलिए इनको वोट मत करना। और बहुत ही जल्द आपको पता होगा पाकिस्तान में इलेक्शन आने वाले हैं। रिसेंटली पंजाब में चुनाव हुए, वहां पे इमरान खान की पार्टी को काफी गेन्स हुए हैं। तो ये सब देखकर कोई बड़ी बात नहीं है, पाकिस्तान की करंट गवर्नमेंट अब थोड़ा सा आप कह लीजिए कोट एंड कोट सख्त होगी अगेंस्ट इंडिया। ये लोग कुछ एक्शन लेंगे, बॉयकॉट करेंगे, स्टेटमेंट्स वगैरह भी देंगे, अपनी जनता तक ये मैसेज पहुंचाएंगे कि अगर आपको इमरान खान की यही बात पसंद है ना कि इंडिया के खिलाफ काफ़ी बोलते हैं, ट्रेड नहीं किया चार पाँच साल से, रिलेशंस तोड़ दिए, वो हम भी कर देंगे, अब कौन सी बड़ी बात है। तो अभी के लिए देखिए इंडिया ने यही कहा है पाकिस्तान को, पॉलिटिसाइज हम नहीं कर रहे, पॉलिटिसाइज आप कर रहे हैं। हमने आपको इनवाइट किया था इवेंट पे, आपने एक बार को मान भी लिया कि आप इवेंट में आ रहे हैं, फिर अचानक से आपको होश आई कि अरे नहीं नहीं यहाँ पे तो ये टॉर्च गुजरी है जम्मू कश्मीर से, जबकि टॉर्च जम्मू कश्मीर से कई हफ्तों पहले गुजरी थी और इन लोगों ने बॉयकॉट कर दिया। तो क्लियरली एक पॉलिटिकली मोटिवेटेड ये मूव है and it will have absolutely no impact on India's chess olympiad. अच्छा, अब कई लोग यहाँ पर यह भी कह रहे हैं कि इंडिया ने ना सिंस अपने ऑफिशियल्स नहीं भेजे थे चाइना के ओलंपिक गेम्स में, विंटर ओलंपिक गेम्स की ओपनिंग सेरेमनी में, तो पाकिस्तान क्या उसका बदला ले रहा है? नहीं, देखिए ये बोलना ठीक होगा नहीं। It is clearly Pakistan internal politics, अपनी जो जनता है इनको खुश करने की कोशिश की जा रही है। इंडिया के खिलाफ जितना ज़रा बोलेंगे उतना इनको इलेक्शन में फ़ायदा होगा। ना वापस आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ कि रिसेंटली कितनी ऐप्स डिलीट करी गई हैं गूगल प्ले स्टोर से जोकर मैलवेयर की वजह से। तो सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन ऑप्शन ए, पचास ऐप्स डिलीट करी गई हैं। अब ये इनिशियल स्टेप लिया गया है, अगर ऐसे मालवेयर और फैलते गए तो आ, सुनने में आ रहा है कि गूगल हो सकता है कि बहुत सी ऐप्स डिलीट करवाए, ये बात इंश्योर करने के लिए कि लोगों के डिवाइसेस सेफ रहें। तो ये काफ़ी न्यूज़ में है, याद रखिएगा, जोकर मालवेयर। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि अब तक का सबसे अट्रैक्टिव ऑफर चल रहा है unacademy के कोर्सेज पर, और ये ऑफर दो दिन में मतलब कि उनतीस तारीख मध्य रात्रि को ख़त्म हो जाएगा। बीस परसेंट डिस्काउंट तो है ही, मगर इसके साथ साथ अब एक एडिशनल ऑफर ये ऐड कर दिया गया है कि छः महीने एक्स्ट्रा आपको फ्री मिलेंगे। तो अगर आप कमेंट सेक्शन में जाओगे, यहाँ पर पिन कमेंट में आपको ये लिंक मिलेंगे UPSC SSC bank. For example मान लीजिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर यूपीएससी, यूपीएससी के लिंक पे आपने अगर क्लिक किया तो यहाँ पर आप देख पाओगे छः महीने की एक्सटेंशन आपको फ्री मिलेगी। तो अगर मान लीजिए आप 24 महीने का कोर्स परचेज करते हैं, देखो इस पर 20% का डिस्काउंट तो आपको मिलेगा ही। अगर आप यूज़ करते हैं प्रोमो कोड PD10, prices गिर जाएंगे। उसी के साथ साथ छः महीने का आपको एक्सटेंशन भी मिलेगा। ऐसा ऑफर unacademy ने कभी भी नहीं दिया और यह ऑफर आज और कल तक लास्ट करेगा। सो अगर आप परचेज करना चाहते हैं unacademy का एसएससी, upsc, बैंक, किसी भी एग्जाम का course, now is the right time to do it. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.